हाय फ्रेंड्स, आपका हमारा YouTube channel CISF ASI LDCE MENTORS पर स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं पैसेज आपका नाइन है, ठीक है। इसके पहले आठ पैसेज कंप्लीट हो चुका है और ये पूरा बीस पैसेज का सीरीज जो है पीडीएफ फॉर्मेट में आपका Telegram channel CISF ASI LDCE MENTORS में मैंने पहले ही डाल दिया था, ताकि आप इन सभी पीडीएफ को जो है प्रिंट करा के उसके मीनिंग्स को समझते रहें, फिर ताकि मैं वीडियो बनाऊं तो आपको अच्छे से समझ में आ सके। कई बार ऐसे टफ जो है मीनिंग होते हैं आपको नहीं भी समझ में आएँगे पैसेज में। ये ज़रूरी नहीं है कि पैसेज को करते समय हमें हंड्रेड परसेंट मीनिंग समझ में आना चाहिए, वो भी CISF ASI LDC के एग्ज़ाम में। अगर आप 50 टू 70, 60, 70 परसेंट भी समझने लगे तो मैं बता रहा हूं आप इंग्लिश में 80 परसेंट तक पैसेज कर ले जाएँगे, 80-90 परसेंट, यानी 10 में से 8-9 क्वेश्चन। एक आध वो आपको ऐसे घुमाने वाला पूछ सकता है जो आपका गलत हो सकता है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आपका पैसेज। स्टार्ट करने से पहले फिर वही सेम तरीका, सबसे पहले आपको क्या करना है, क्वेश्चंस को पढ़ना है, क्योंकि आप पैसेज को कितना भी पढ़ लें जब तक क्वेश्चंस को नहीं समझेंगे आपका आंसर कंप्लीट नहीं माना जाएगा। तो हमें जैसे मान लीजिए कोई बोल दिया आपको दौड़ना है, क्या आपको ग्राउंड दे दिया, मैं आपको मान लीजिए 400 मीटर या 500 मीटर के एक बड़े ग्राउंड में ले जाके छोड़ दिया, बोल दिया आपको दौड़ना है। अब आप समझ ही नहीं पाएँगे कि कितना दौड़ना है, कब रुकना है, क्या करना है, ठीक है। लेकिन वही चीज़ आपको मैं बोल दूं कि एक बार 100 मीटर, एक बार 200 मीटर, यानी कि पहले आपको प्रश्न जानना है कि क्या हमसे पूछा जा रहा है। अगर हमें ये पता चल जाएगा कि क्या हमसे पूछा जा रहा है तो उससे मिलता जुलता वर्ड जब हमारा पैसेज में आएगा और जो ऑप्शन में दिए वर्ड हैं उनसे हम मिलान करेंगे तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। और ऐसा 10 में से 7-8 के साथ होता है, एक दो आपका घुमा के भी पूछा जा सकता है। कई लोग पैसेज को बड़ा देख के डर के भी छोड़ देते हैं, लेकिन आप इन वर्ड पे फोकस करेंगे और पैसेज में इन वर्ड पे जाके फोकस करेंगे तो आपका आंसर आसानी से मिलता जाएगा। अभी तक आप हमारा कोर्स से नहीं जुड़े हैं तो CISF ASI LDC के लिए फ्यूचर रोजगार ऐप पे पूरा हर एक कंटेंट के साथ, चाहे आपका CISF एक्ट एंड रूल हो, current affair, math, reasoning, English, पूरा टोटल आपको अलग से कहीं भी कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जितना कंटेंट दिया जा रहा है उसी को आप अच्छे से तैयार करें।
स्टार्ट करते हैं आपका पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, in the Sariska national park there are. तो सरिस्का नेशनल पार्क जीके का प्रश्न अगर बन जाए तो कहाँ पे है? ये आपका राजस्थान में है। तो कह रहा है in the Sariska national park there are, यानी वहां पे है क्या है? Both carnivorous and herbivorous. Carnivorous का अर्थ होता है कि जो मांसाहारी होता है, क्या? जो मांसाहारी होता है। और हर्बीवोरस का अर्थ होता है आपका जो शाकाहारी होता है। आपको वीडियो में कमेंट करके बताना है कि जो सर्वाहारी होता है उसको क्या कहते हैं, क्या? जो सर्वाहारी होता है उसको क्या कहते हैं? और ओ से स्टार्ट होता है, किससे स्टार्ट होता है? ओ से स्टार्ट होता है, ये चीज आपको बताना है। No carnivorous, no herbivorous, only carnivorous, only herbivorous. तो जब हम देखेंगे सरिस्का नेशनल पार्क में कैसे जानवर हैं वैसे ही पता चल जाएगा, शाकाहारी मांसाहारी, ठीक है। Animals come to satisfy their thirst at a, जो जानवर होते हैं अपने प्यास, थर्स्ट मीन्स अपने प्यास को बुझाने के लिए, सेटिस्फाई, सेटिस्फाई मतलब संतुष्ट करना, बुझाने के लिए कहां पर आते हैं? कम टू सेटिस्फाई कहां पर आते हैं? Deep well, borewell, water hole और बोर होल। तो ए वर्ड चारों में से जहां मिलेगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। The sand grouse is a species of, जो सैंड ग्रूज है एक जाति है, किसका? पौधों का, ट्रीज पेड़ का, एनिमल जंतु का, बर्ड पक्षी का। Sariska national park is not far from, जो सरिस्का नेशनल पार्क है वो ज़्यादा दूर नहीं है, किससे? रायपुर छत्तीसगढ़ में है, मेवाड़ राजस्थान में है, जयपुर राजस्थान में है, जोधपुर राजस्थान में। हम लोग ऑप्शन देखेंगे समझ जाएंगे जब पैसेज पढ़ेंगे। द पार्क पजेसेस, पजेसेस का अर्थ होता है कि इस पार्क में है क्या? Monuments and ramparts, monuments and forts. Monuments का अर्थ होता है स्मारक, रैम्पार्ट्स का अर्थ होता है प्राचीर, किला, मंदिर और प्राचीर, स्मारक और मंदिर। तो अब हम क्या करते हैं, पैसेज को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा इसको जूम कम कर लेते हैं। क्या कह रहा है? Sariska national park is a wild life sanctuary. जो सरिस्का राष्ट्रीय पार्क है, नेशनल पार्क मतलब राष्ट्रीय पार्क है, is a wild life sanctuary, एक वन्य जीव अभ्यारण्य है। क्या है? एक वन्य जीव अभ्यारण्य है।
Located at a distance of 107 kilometre from Jaipur. ये जयपुर से कितना दूर है? 107 किलोमीटर है। तो हमसे पूछा था किस जगह से नज़दीक में है, not far from कहा था। तो वहाँ पे चार ऑप्शन थे, मेवाड़, जोधपुर, रायपुर, जयपुर। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? जयपुर।